कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel drchandreshwave। तो ये जो है ट्रेडिंग डायरी का अपना आज का ये वीडियो है 9 तारीख का, और आज के दिन में जो कुछ भी मूवमेंट हुआ portfolio के अंदर उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ में मैंने थोड़ा सा जो है एक नया पोजीशन जो है बाय किया है उसके बारे में हम लोग जो है आज बात कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर दीजिए। अभी दोस्तों यहाँ पर मैं वीडियो की शुरुआत करूंगा, मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है, अगर आपके पास में स्पेयर फंड है, अगर आपके पास में पैसा पड़ा हुआ है और आप काफ़ी लंबे टाइम से जो है बाइंग करने का एक सोच रहे थे, तो अभी दोस्तों देखिए अभी ये थोड़ा सा मार्केट जो है सस्ता हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा मार्केट जो है हल्का हुआ है। निफ्टी ऑलरेडी अगर मैं बात करूं तो यहाँ ऊपर 22,700 से गिरकर 21,900 यानी 800-900 पॉइंट नीचे है और एक अपॉर्चुनिटी हमारे लिए क्रिएट कर रहा है। कैसी अपॉर्चुनिटी कि कहीं ना कहीं हम जो है थोड़ा बहुत इसके अंदर फ्रेश इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचे। अगर आपका एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट है तो आपको दोस्तों इलेक्शन के रिजल्ट तक कुछ भी करना नहीं है, ठीक है। अगर हमारे बताए हुए स्टॉक के अंदर आपका एग्जिस्टिंग है इन्वेस्टमेंट तो अभी वेट कीजिए, अभी ना ही तो मार शेयर इतने इतने गिरे हैं और ना ही हमें जो है इतना कुछ लग रहा है कि अभी हमें जो है कुछ बेचना चाहिए, ठीक है। तो शुरुआत मैं करना चाहूंगा एबी कैपिटल से। एबी कैपिटल में आज हमें जो है 8,700 के आसपास का Loss हमें देखने को मिला। टोटल ओवरऑल 25,259 रुपीस का Loss आज के दिन में हमें देखने को मिला और ये मई महीने में ओवरऑल अपना 45,280 के आसपास का Loss हमें जो है होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एग्जैक्टली ऑपोजिट हो रहा है जैसा हमारा अप्रैल के अंदर हुआ था। बहुत अच्छा खासा अप्रैल में हमें प्रॉफिट देखने को मिला और अभी जो है मई महीने के अंदर हमें कहीं ना कहीं Loss भी देखना पड़ रहा है। तो ये तो दोनों देखिए जो है ये पार्ट ऑफ गेम है, प्रॉफिट और Loss जो है दोनों as a part of game है, या इसको आप जो है एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं, इसको आप निकाल नहीं सकते हैं। हाँ, अगर हमारे दिए गए स्टॉप Loss कहीं पर हमें हिट होते हुए लगे तो हम कहीं ना कहीं सोचेंगे, ठीक है, तब हम जाकर कहीं ना कहीं सोचेंगे कि कौन से स्टॉक हमें बेचने हैं या नहीं बेचने हैं, ठीक है। तो ये भी कैपिटल की अगर मैं बात करूं, शुरुआत करना चाहूंगा एबी कैपिटल से। तो एबी कैपिटल दोस्तों देखिए यहां पर अपना डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से उसने फिफ्थ वेव का फिफ्थ वेव कंप्लीट किया और एबीसी क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, तो अच्छा है एबीसी क्रिएट कर ले। बड़ी टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर मैं बात करूं दोस्तों तो यहां पर एक जो है बड़ा रेजिस्टेंस है उसका रिटेस्टिंग टाइप का भी ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से नीचे आने के बाद वापस से ऊपर जाकर ये जो है इसको ब्रेक करेगा, बट ओवरऑल ट्रेंड में कोई चेंज नहीं है।
अगर मैं, मेरा सोचना अगर सही है तो मुझे नहीं लग रहा है कहीं पर भी कि यहाँ पर कुछ भी हमें अभी जल्दबाजी करनी है इसके अंदर, ठीक है, बेचने की ऐसी कुछ है भी कैपिटल। उसके बाद में दूसरी अगर मैं बात करूं भेल, तो भेल में भी कुछ मुझे नहीं लग रहा है, हालांकि उसमें भी देखिए चार पांच परसेंट गिरावट तो आई है। जी पावर में छह परसेंट की गिरावट है, पांच हजार के आसपास का लॉस है, उसमें भी मुझे अभी भी, क्योंकि बड़ी टाइम फ्रेम है इसकी दोस्तों पॉजिटिव है, ये छोटे मोटे टाइम फ्रेमों में ये जो है दो परसेंट पांच परसेंट गिरते जाएंगे, दस पंद्रह बीस परसेंट का करेक्शन करके वापस अपनी जो है बड़ी वाली चाल अपनी ऊपर की तरफ ये जो है कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसमें भी पांच परसेंट का लॉस है, अभी इसमें ओवरऑल तेरह परसेंट के आसपास ही अपना प्रॉफिट जो है बचा है, इसको भी देखेंगे। विप्रो में दो परसेंट डेढ़ परसेंट के आसपास का लॉस है, इसमें भी जो है अपना ग्यारह परसेंट प्रॉफिट बचा हुआ है। और जोमेटो में तो कहने ही क्या है इसके, ठीक है, कम ज्यादा बढ़ रहा है, गिरने में कम गिर रहा है, ओके। तो ओवरऑल मैंने बात कर ली। विप्रो में देखिए यहां पर अपना जो था वन फोर्टी फोर के आसपास का क्वांटिटी था, उसको मैंने कम किया और उस पैसे से मैंने दोस्तों देखिए यहां पर आप देख पाएंगे कि मैंने रिलायंस के अंदर एक कॉल बाय किया है। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं कि रिलायंस जो है वो कल या आने वाले दो तीन दिनों में एक बाउंस, इसमें क्विक बाउंस आता हुआ नजर में आएगा। क्यों मुझे ऐसा लग रहा है, तो मैं रिलायंस का चार्ट आपके सामने ओपन करना चाहूंगा। देखिए यहां पर कोई मैं इस किसी को भी यहां पर ये सलाह नहीं दे रहा हूं या मैं किसी को भी जो है कोई टिप नहीं दे रहा हूं, ये जस्ट फॉर नॉलेज पर्पस मैं आपको बात कर रहा हूं। देखिए यहां पर देखिए ये 15 मिनट टाइम फ्रेम में एक्सपांशन है, 5 मिनट टाइम फ्रेम में भी इसका एक्सपांशन है, 1 मिनट टाइम फ्रेम में भी इसका एक्सपांशन ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो मिनिमम ये जो है सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ का एक बाउंस तो ऊपर की साइड में देखा देगा, पहली बात। दूसरी बात अगर मैं बात करूं तो वन आवर टाइम फ्रेम में दोस्तों इसकी नेगेटिव साइकिल जो कि एकदम फ्लैट करेक्शन है वो कहीं ना कहीं खत्म होने की हुई मुझे नजर में आ रही है। ए बी और सी, और सी के अंदर भी देखिए यहां पर वेव का कैलकुलेशन क्लियर है, एक नंबर, दो नंबर, फिर ये तीन, फिर ये चार और ये पांच नंबर, ठीक है। तो पांच नंबर अक्सर जो है फ्लैट करेक्शन में ज्यादा नीचे नहीं जाता है, ठीक है, थोड़ा बहुत नीचे काटकर वापस ऊपर की साइड में आ जाता है। तो यहां पर अगर ये घूमता हुआ नजर आता है अट्ठाईस सौ तेईस के ऊपर, हमें मैंने कॉन्ट्रा ट्रेड लिया है, मैं फिर से आपको बता दूं, ठीक है, कॉन्ट्रा ट्रेड लिया है और मैं ऐसा ही ट्रेड लेता हूं। मुझे मेरे लिए देखिए इतना कुछ ज्यादा अमाउंट भी नहीं था, ये चौदह पंद्रह हजार रुपए था। मन किया कि चलो भाई देखते हैं, ट्राई करते हैं एक आध, तो ले लिया, ठीक है। तो यहां से अगर ये ऊपर की साइड में चलना चालू होगा तो इसको ब्रेक करेगा पहली बात, और वापस से फिर इसका टारगेट जो है ऊपर की साइड में दोस्तों हो जाएगा यहाँ पर कहीं ना कहीं, ठीक है। सबसे पहले तो 2860, 2870 और फिर 2900 के जोन में कहीं ना कहीं जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि हाई वॉलेटिलिटी है, बहुत ही ज्यादा वॉलेटिलिटी हाई है, तो एक, एक चांस बन सकता है बिफोर रिजल्ट के एक बार के लिए ऊपर आकर फिर वापस नीचे आए। तो ये जो ऊपर आने का जो ये मूवमेंट है, यहाँ पर हमें एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है, एक मौका मिल सकता है। ये ट्रेड को जो है दोस्तों आ, मैंने अभी आज ही लिया है, आज ही लास्ट में मार्केट क्लोज होने के वक्त ही लिया है। और इसका अगर मैं आ, इसको अगर मैं चेक करूं तो इसका जो है एक्सपायरी जो है वो दोस्तों एक बार के लिए मैं इसको ओपन करना चाहूंगा, ठीक है। तो अभी 20 दिन बाकी है एक्सपायरी को, पहली बात। दूसरी बात, यहां पर इसका जो है थीटा का वैल्यू जो है थ्री फोर्टी फाइव रुपीज के आसपास का है और डेल्टा का वैल्यू 128 के आसपास का है, ठीक है। तो अगर ये थोड़ा बहुत भी ऊपर आ जाता है, 40-50 रुपए भी अगर ऊपर आता हुआ हमें दिखाई देता है, तो भी हमें दोस्तों देखिए दो तीन हजार रुपए के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। ये देखेंगे कल, ऐसा जरूरी नहीं है कि प्रॉफिट में ही कटेगी, लॉस में भी कट सकता है। अगर मुझे लगेगा कि पांच सौ रुपए के आसपास लॉस है और मन नहीं कर रहा है इस पोजीशन को होल्ड करने का, तो मैं इसको निकाल भी दूंगा कल सुबह ही, ठीक है। बट यहां पर मुझे लग रहा है एक छोटी टाइम फ्रेम के हिसाब से कि ये एक बार के लिए बाउंस देना चाहिए। थ्री आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से भी इसने देखिए सी वेव में एक दो तीन और ये चार और ये पांच नंबर परफेक्टली काम किया है। और आप तो जानते ही है रिलायंस जैसे ही घूम के ऊपर आता है तो कितनी स्पीड में कितने अच्छी तरीके से घूमकर आता है, ठीक है। तो हो सकता है एक अपॉर्चुनिटी है। सेम निफ्टी में भी दोस्तों देखिए, निफ्टी में अगर बड़ी टाइम फ्रेम की बात करूं तो अभी तो ये ए डेवलप कर रहा है, बट यहां से अगर इस जोन से 21,700, 21,800 यहां से अगर मैं बात करूं तो 150 पॉइंट के आसपास से अगर ये घूमता है, इस पॉइंट पे सपोर्ट लेकर अगर घूमता है तो दोस्तों चांस है, बहुत ज्यादा चांस है कि 300 से 500 पॉइंट तक की तेजी ऊपर की साइड में निफ्टी में हो सकता है। कल और सोमवार ये दो दिन में आ सकती है। इसको देखेंगे फर्दर पैटर्न कंफर्म होगा छोटे टाइम फ्रेम में, तब जाकर हम इसके अंदर बात करेंगे। बट अभी के लिए मुझे ऐसा कहीं ना कहीं लग रहा है, ठीक है। यहां पर अगर मैं एक ट्रेंड लाइन डालूं तो एक मैं ट्रेंड लाइन ऐसी यहां पर ये डाल सकता हूं, ठीक है। और zero to be trend line अगर मुझे डालनी हो तो वो यहां पर डाल सकता हूं। तो अभी देखेंगे इसको आने वाले वक्त में, बट कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि एक आध बाउंस निफ्टी के अंदर पॉसिबल है, जिस तरह से आज गिरा है तो वन साइड तो ऐसे नहीं गिरते हैं मार्केट, ठीक है। एक मिनट टाइम फ्रेम में तो इसने कहीं ना कहीं कोशिश भी की है, एक दो तीन, तो ये तीन जो है एक्सपेंड होगा और कोशिश करेगा बाईस हजार पचास के आसपास जाने की। तो यहां से अगर मैं बात करूं बाईस हजार पचास, तो सौ, सौ डेढ़ सौ पॉइंट तक की तेजी जो है हो सकता है कल के दिन में हमें आती हुई दिखाई दे सकती है निफ्टी के अंदर।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए portfolio के बारे में मैंने बात की, निफ्टी के बारे में बात की, रिलायंस के बारे में बात की, क्रूड को एक बार देख लेते। क्रूड में कुछ मुझे न्यूज ऐसा पढ़ने में आ रहा था, एक बार चार्ट ओपन हो जाए तो मैं आपको दिखाता हूं। मैंने देखिए यहां पर मैंने बात की थी, ये चार्ट को मैं ओपन करना चाहूंगा आपके सामने, और मैंने बोला था कि क्रूड में एक तेजी आ सकती है। यहां पर अच्छा कैंडल बना, बट अभी यहां से अगर ऊपर की साइड चलना चालू करेगा तो क्रूड जो है हो सकता है सात हजार के आसपास जा सकता है। ठीक है, अ, उसके अलावा गोल्ड की अगर मैं बात करूं तो गोल्ड देखिए, इसको मैंने वन आवर टाइम फ्रेम में खोलना था गोल्ड को। ओके, अगर यहां से ऊपर चला गोल्ड दोस्तों, ये कंसोलिडेशन के ऊपर चला गोल्ड, तो पॉसिबिलिटी है कि ऊपर की साइड में ये फिर अपनी मूवमेंट चालू कर देगा देने की। ठीक है, तो ओवरऑल क्रूड में, गोल्ड में, सारी चीजों में हमने बात कर ली, रिलायंस के बारे में बात कर ली। एक बार कोटक बैंक का चार्ट जो है कुछ टाइम से मैंने देखा नहीं है, क्योंकि कुछ दिनों पहले हमने डिस्कस किया था उसके बारे में और मैंने बोला भी था यहां पर देखिए कि इसमें थोड़ा बाउंस आ सकता है, बट इसका बाइंग अपॉर्चुनिटी मैंने बोला था, मे बी मुझे पता है जहां तक, जी हाँ, कि ये जो है एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है आने वाले वक्त में दोस्तों, पॉसिबिलिटी है। अगर आपको मिल जाता है चौदह सौ पचास के आसपास तो इसको छोड़िएगा मत। जैसे ही थोड़ा पॉजिटिव चालू होगा न्यूज का फ्लो, वैसे ही ये सारी चीज है वो ऊपर की साइड में निकलना चालू कर देगी। ठीक है, तो यहीं पर मैं वीडियो को खत्म करता हूं। Thank you for watching video, thank you very much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।